अगर आप असी और नब्बे के दशक में क्रिकेट देखा करते थे तो मुझे बतानी की जरूरत नहीं है कि फिलाल में कहां खड़ा हूं क्योंकि यह जो मैदान है इसने कई सारे फेमस भारत पाकिस्तान मैचिस देखे हैं शार्जा क्रिकेट स्टेडियम और यहां तो मैं आया हूं 2022 का एश्या कप कवर करने जो की पंदरवा एडिशन है इस टोर्नूमेंट का लेकिन आप जानते हैं एश्या कप का तालुक इस स्टेडियम में पहला मैच खेला गया था पाकिस्तान और श्रिलंका के बीच 1984 एश्या का फर्स्ट एडिशन वो टोर्नूमेंट भारत ने जीता था और उससे शार्जा क्रिकेट स्टेडियम में अंतराश्रे मैचों का सिलसला भी उस एश्या कप से शुरू हुआ था तो क् इसकी पीछे की कहानी कुछ आपको मैं बता दूँ देखे उससे पहले एक एग्जिबिशन मैच यहां पर खेला गया था जाविद मियादा 11 और सुनील गावसकर 11 भारत और पाकिस्तान की टीमें खेली थी उसके बाद यहां पर देखा गया कि बहुत रुची है बहुत इं इस समय और आयोजग थे उन्हें लगा कि नहीं इस जगह में पोटेंचल है यहां पर इंडिया पाकिस्तान मैचेज हो सकते हैं क्योंकि यहां की जो पॉपुलेशन है उसमें धेर सारे भारतिय भी हैं बहुत सारे पाकिस्तानी भी हैं बहुत रुची यहां पर होगी अगर आप भारत और पाकिस्तान के मुकाबले खेलेंगे तो उस एग्जबिशन के माच के बाद यह आइडिया आया कि यहां पर आप एशा कप खेलें पहला एडिशन एशा कप का यहां पर हुआ भारत ने वो टोर्नमेंट जीता उस वकर राउंड रॉबिन टोर्नमेंट खेला गया था हर टीम ने दूसरी टीम को सरफ एक बार खेला तो एक टीम ने दो मकाबले खेले भारत ने पाकिस्तान और शुलंका दोनों को हराया और खिताब जीता एक बहुत युवा टीम थी सुनील गावसकर कप्तान थे उस समय तरासी में कपल दे वर्ल्ड कप जिता चुके थ भारती टीम को लेकिन उस टोर्नमेंट का हिस्सा नहीं थे सुनील गावसकर के हाथ में थी कप्तानी और कई युवा खिलाडियों को मौका दिया गया था कईयों ने अपना डेब्यू किया मनुष प्रभाकर उन में से एक थे चेतन शर्मा उन में से एक थे और उसके अलाव सुरिंदर खन्ना ने भी अपना यहां पर डेब्यू किया और सुरिंदर खन्ना जो विकेट कीपर बैट्समें थे उन्होंने धेर सारे रन बनाए और मैन अफ दे सीरीज भी साबित हुए तो वो जो सिलसला शुरू हुआ 80s 90s में जारी रहा काफी रोमांचक मैच देखने सिर्फ इस जगा बैठे हुए ही आपको पुरानी यादे जो हैं वो ले जाती हैं 80 और 90 के दशक में वो इसलिए क्यूंकि अगर आप टीवी में उन दिनों मैचेस देखा करते थे तो आपको याद होगा यहां पर वीवी आईपी बैठा करते थे चोटे-चोटे क्यूबिक पूर्फ खिलाडी सब यहां बैठ कर मैच का आनंद उठाया करते थे और कई मौके भी उन्हें हिस्टारिक मौके भी देखने को मिले होंगे इतियासिक लम लमे देखने को मिले होंगे जैसे की कुछ याद आता है पहले इशया कप के बारे में तो हमने चर्चा की लेकिन उ पाकिस्तान को आल आउट कर दिया था तो वो एक शांदार जीत थी और उस मैच में मैन अदो मैच इमरान खान बने थे छे विकेट उन्होंने जटकाई थी लेकिन अंत में भारत की जीत हुई थी सनी गावसकर भी उस टीम का हिससा थे कपिल देव कपतान थे उस टीम की उस और आखरी गेंद आते आते चार रंच चाहिए थे मियादाद ने चक्का लगाया और चेतन शर्म अकसर बात करते हैं मैंने अंतराइस्टी रिकेट में है ट्रिक ली उसको कोई नहीं याद रखता चका क्यों खाया यह सवाल मिर से हमेशा पूछते हैं लेकिन मुझ से आप यहाँ पर थी डेजर्ट स्टॉम उसको नाम दिया गया था सचिन तंदूलकर की पारी पे जो उन्होंने 143 बनाय थे 131 गेंदो में और वो फाइनल से एक दिन पहले आया था और न्यूजिलेंड थी उस ट्राइस सीरीज में कोई तीम भारत को ना सिर्व मैच जीतना था ब और टोनी ग्रेग की कॉमेंटरी हम कैसे भूल सकते हैं उससे भारते टीम फाइनल में कॉलिफाइ करती है फाइनल में फिर सचिन शतक लगाते हैं और यह खिताब है भारते टीम के नाम होता है कुकुकुला कप था वो टोर्नमेंट तो वो एक बहुत ही सेनेरी आद थी जो इस स्टेडियम से जुड़ी हुई है इस शार्जा क्रिकेट स्टेडियम की कहानी हमने शुरुआत करी थी पहले एशा कप से जो 1984 में खेला गया था और इस कहानी का अंतम करेंगे जो मौझूदा एशा कप 2022 में चल रहा है वो इसलिए क्यूंकि इस टोर्नमेंट के दौरान एक एतिहासिक लमा इस मैदान से जुड़ सकता है क्या है वो देखिए जहां तक सबसे जादा वन डे मैचिस का सवाल है उसमें शार्जा क्रिकेट मेदान को नंबर वन स्थान हासिल है 244 ODIs मैचेज यहां पर खेले गए हैं और कोई भी और स्टेडियम इसके आसपास नहीं आता लेकिन अगर आप ओवर ओल अंतराश्ट्रे मैचेज की जो सूची है उसको देखें तो उस पर पहले पायदान पर है सिद्नी क्रिकेट ग्राउंड 280 अंतराश्ट्रे मैच वहां खेले गए हैं फिलाल शार्जा दूसरे पायदान पर आता है 279 इंटरनाशनल मैचेज के साथ लेकिन एश्या कप में अभी जो मैं रेकॉर्डिंग कर रहा हूँ दो मैचेज अभी भी बाकी हैं जो इस मैदान पर खेले जाएंगे उसका मतलब क्या है उन दो मैचेज के बाद इस टोर्नमेंट के अंत तक शार्जा क्रिकेट ग्राउंड नंबर वन स्थान पर सिड्नी क्रिकेट ग्राउंड को क्रोस कर जाएगा 281 इंटरनाशनल मैचेज यहां पर हो जाएंगे जो किसी भी वेन्यू पर नहीं खेले गए है तो एक बहुत बड़ा एक मोमेंट होगा शार्जा क्रिकेट ग्राउंड के लिए और देखे आप तुलना कीजिए सिड्नी म अंतराशनल क्रिकेट चुरू हुआ 1880 में और यहां पर शुरू हुआ 1980 के दशक में 100 साल बाद फिर भी इतनी तेज रफतार से उस सूची में शार्जा क्रिकेट मैदान ऊपर तक गया है तो यह थी हमारी कहानी इस स्टेडियम के बारे में जहां हम सब की धेर सारी यादे जुड़ी हुई है मैं हूं निखिल नाज आज तक के लिए एक तो पाकिस्तान से लेना है बदला दूसरा एश्या कब जरिया है वर्ल्ड कप जीतने का भी हम रहेंगे दुबाई में आपकी आंख और कान बनकर सारा एक्शन दुबाई से होगा लाइफ फड़ा-फड़ से यूट्यूब जागर स्पोर्ट्स तक को सब्सक्राइब कर लीजिए